हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। सरकारी नौकरी परमानेंट vacancy आई है EDUCATION DEPARTMENT CHANDIGARH administration की तरफ से। नर्सरी टीचर्स की vacancy निकाली गई है। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पर फिक्स्ड सैलरी 48,000 आप लोगों को मिलने वाली है। बाकी सारी चीज़ें जो है हम देखेंगे नोटिफिकेशन में कौन-कौन आवेदन कर सकता है। यहाँ पर सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। क्वालिफिकेशन अभी हम चेक करेंगे। सबसे पहले आप देखें EDUCATION DEPARTMENT CHANDIGARH administration की तरफ से ये vacancy है। 28 दिसंबर 2023 को एडवर्टीजमेंट जारी हुआ है, यानी दो दिन पहले ही जो है ये विज्ञापन आया है मेन वेबसाइट पर। आवेदन करने की date जो है, स्टार्टिंग date जो है वो 10 जनवरी है, क्लोजिंग date 5 फरवरी 2024, यानी काफ़ी टाइम जो है वो दिया जा रहा है यहाँ पर फॉर्म फिल करने के लिए। कुल जो है कितनी पोस्ट पर vacancy निकाली गई है, तो यहाँ पर sarkari job है, परमानेंट बिल्कुल vacancy है। 100 पोस्ट पर vacancy निकाली गई है, जिसमें जनरल की 45 सीट है, ओबीसी की 27 है, एससी की 18 है और ईडब्ल्यूएस की 10 सीट निकाली गई हैं। पे स्केल की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपकी पे जो है 48,000 के अबव आपकी होगी। क्वालिफिकेशन चेक कर लेते हैं तो जो भी कैंडिडेट जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर ली है 50% मार्क्स के साथ में और नर्सरी टीचर एजुकेशन का डिप्लोमा है, प्री स्कूल एजुकेशन का डिप्लोमा है या फिर early childhood education programme DECED आपके पास अगर इसका डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। किसी कैंडिडेट ने अगर बीएड नर्सरी में किया है तो भी जो है यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। ये है क्वालिफिकेशन। नेक्स्ट जो है यहाँ पर सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो यहाँ पर 150 क्वेश्चन, 150 मार्क्स, ढाई घंटे का जो है आपको समय दिया जाएगा, जिसमें क्या पूछा जाएगा, general awareness, reasoning, teaching aptitude, pedagogy, ICT के क्वेश्चन। बहुत ही ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आएंगे आईसीटी के। पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश ये तीनों लैंग्वेज के क्वेश्चन होंगे। Mathematics, general science and social science के यहाँ पर रहेंगे। अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर ये जो दस, दस मार्क्स हैं पंजाबी लैंग्वेज के, थोड़ा सा यही डिफिकल्ट रहेगा इनके लिए, क्योंकि इतनी जल्दी जो है पंजाबी लैंग्वेज को सीखना जो है इतना सरल नहीं है। बाकी जो है और जो पार्ट हैं उनमें आप जो है अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे तो ये 10 मार्क्स की पूर्ति हो जाएगी। डिफिकल्टी लेवल इन्होंने 10th standard कहा है, लेकिन मेरे ख्याल से एनटीटी टीचर्स की vacancy निकाली गई है तो 8th तक जो है अगर आप Hindi, English, math, science, social science आप पढ़ लेते हैं तो इतना ही काफ़ी रहेगा। और जीके का तो कोई अंत नहीं है। यहाँ पर जो है नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, आपके हर एक गलत क्वेश्चन पर 0.25 मार्क्स जो है आपके काटे जाएंगे।
एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है जनरल कैटेगरी की 18 से लेकर सैंतीस साल तक के उम्र के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर पाएँगे। S C O B C ex serviceman P W B D and other category candidate जो हैं, इनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो है यहाँ रिलैक्सेशन मिलता है। ठीक है। Procedure for submission of online application, तो यहाँ पर जो है date मैंने आप लोगों को बता दी, 10 जनवरी से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, 5 फरवरी तक चलेंगे। एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर लिखा है नॉट रिफंडेबल, तो बहुत सोच समझ के जो है फॉर्म भरना है क्योंकि ज़्यादा है फीस। हज़ार रुपये जो है यहाँ पर जनरल कैटेगरी के हैं, ठीक है, जिसमें 500 एससी एससी कैटेगरी के। तो फीस तो जो है काफ़ी ज़्यादा है, आप देख सकते हैं। ऑनलाइन मोड में ही आप लोगों को पेमेंट करना होगा और एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। ये date जो है आप लोगों को बता दी है सभी। बाकी जो है syllabus क्या रहेगा तो अपलोड हो जाएगा मेन वेबसाइट पर, ये लिंक है C H D education dot government dot in, इस पर जो है आ जाएगा कुछ ही दिनों बाद। अभी एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिल होंगे 10 जनवरी से। तो ये इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन जो कि एनटीटी टीचर्स के लिए है और बहुत समय बाद जो है एनटीटी टीचर्स की जो है vacancy निकाली गई है। तो यहाँ पर जो है अदर स्टेट के कैंडिडेट बिल्कुल अलाउ रहेंगे फॉर्म फिल करने के लिए। तो नोटिफिकेशन देखने के लिए, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए मेन वेबसाइट पर सबसे पहले आना होगा, department of education Chandigarh administration. यहाँ पर रिक्रूटमेंट आपको नजर आएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना रहेगा। तो सबसे ऊपर ही आ रहा है यहाँ पर click here for any notice regarding recruitment of NTT, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर क्लिक करना है, क्लिक here लिखा हुआ है तो यहाँ नीचे आप लोग क्लिक करेंगे तो ये जो है पूरा आ जाएगा विज्ञापन। और जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे तो बिल्कुल आप लोगों को यहीं पर आना होगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.